हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपनी आज की वीडियो सभी नीट जो भी मेडिकल स्टूडेंट्स होते हैं उन सभी के लिए है। तो गाइज MBBS की एक स्टूडेंट जो कि फर्स्ट ईयर की छात्रा थी, उनने फांसी लगाई है, ठीक है। किस वजह से परेशान थी, क्यों परेशान थी, तो गाइज सबसे पहले मैं इस वीडियो में ये पूरा बताने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको ये ये आपको एडवाइस देना चाहूँगी कि ये सब बिल्कुल गलत है, ऐसे बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अब आप ये देखिए कि कितनी मेहनत आपने की, उसके बाद आपने आपको जो मेडिकल कोर्सेज में एडमिशन मिला, आपके पेरेंट्स ने इतनी ज़्यादा फ़ी लगाई और उसके बाद आप ऐसे काम करते हैं, ठीक है, तो बिल्कुल ही गलत है। अगर आप किसी भी कोई भी आपके साथ नेगेटिविटी होती है तो उसको दूर करने की कोशिश कीजिए, किसी के साथ शेयर करने की कोशिश कीजिए, उससे कोई भी अगर प्रॉब्लम होती है तो उसके ऊपर प्रैक्टिस कीजिएगा, ना कि ये सॉल्यूशन नहीं है, ठीक है। तो गाइज़ मैं पूरी जो न्यूज़ है ये आपसे शेयर करना चाह रही हूँ। तो MBBS की जो फर्स्ट ईयर की छात्रा है, इनने किस वजह से ऐसा काम किया, तो देखिए। इससे पहले गाइज अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपके मेडिकल कोर्सेज से रिलेटेड की पल पल की अपडेट आपको इस चैनल के ऊपर अवेलेबल मिलेगी। तो गाइज़ ये मैंने डायरेक्टली न्यूज़ ही ओपन कर ली है, ठीक है। तो ये स्टूडेंट है और कहाँ के स्टूडेंट है ये भी पूरा दिया है। नई दिल्ली में मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट है। में MBBS कोर्स की एक छात्रा की खुदकुशी का मामला सामने आया है। बताया जा रहा है कि परीक्षा में फेल होने की वजह से मृतका डिप्रेशन में चल रही थी, इसलिए उसने यह कदम उठा लिया। पुलिस ने इस मामले की जांच शुरू कर दी है। जानकारी के मुताबिक 19 साल की दिव्या यादव मौलाना आज़ाद मेडिकल कॉलेज में MBBS प्रथम वर्ष की स्टूडेंट थी। गुरुवार को वह कॉलेज के ओल्ड गर्ल्स हॉस्टल संजीवनी के कमरा नंबर चौंसठ में सीलिंग फैन से लटके मिली। हॉस्टल का यह कमरा खाली रहता था और वही कमरा अंदर से बंद था, इसलिए छात्रावास के कर्मचारियों ने दरवाजे को तोड़ा। हालांकि तब तक दिव्या की मौत हो चुकी थी। इस मामले की सूचना पुलिस को दी गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने छात्रा के शव को फांसी के फंदे से उतरवाया और पंचनामा बनाकर पोस्टमार्टम के लिए भिजवाया। पूछताछ में रूम पार्टनर से पता चला कि दिव्या हाल ही में हुए दो पेपरों में फेल हो गई, जिसके नतीजे 29 दिसंबर की शाम को ही घोषित हुए थे। तभी से वह डिप्रेशन में चल रही थी। इस मामले की जांच के दौरान मृतका के रजिस्टर से पुलिस को एक नोट भी मिला है, जिसने उसे अपने परिवार के लिए लिखा था। मृतक के मोबाइल को भी फोरेंसिक जांच में जब्त कर लिया है। वहीं मृतका दिव्या का पोस्टमार्टम करवाने के बाद शव को उसके पिता को सौंप दिया गया है और आगे की जांच भी शुरू कर दी गई है।
तो गाइज़ ये तो ये थी पूरी न्यूज़, ठीक है, जो कि बिल्कुल ही गलत है, ठीक है। स्टूडेंट ने जो भी स्टेप उठाया बिल्कुल ही गलत स्टेप उठाया है, क्योंकि एक चांस और मिलता उनको अच्छे से प्रिपरेशन करके फिर से एग्ज़ाम देना चाहिए था, वो क्लियर हो जाता। दो सब्जेक्ट में उनके जो री आई थी, ठीक है। तो जो स्टूडेंट्स है उनको ये सीखना चाहिए इस चीज़ से। हाँ, इनने नोट भी डाला है अपने पेरेंट्स के लिए, लेकिन अब नोट से कुछ नहीं होने वाला, ठीक है गाइस। तो ये थी latest news आज की। जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइस।